पीवाईक्यू के सेशन में आपका स्वागत है। जैसे कि पता ही है, क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर टू जो कि polynomial है, उसका इस समय पीवाईक्यू का सेशन चल रहा है, सीरीज चल रहा है। कुछ क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुका है। आगे हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, लिखा हुआ है find a quadratic polynomial the sum and product of whose zeros are zeros and minus under root two respectively. देखिए बच्चों, ये 2015 में आया हुआ है। अलग अलग ईयर के हम क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हैं। जितने भी यानी प्रीवियस टेन ईयर के क्वेश्चन आए हुए हैं उसे हम सॉल्व करते हैं, राइट बच्चों। तो I hope in question को अगर प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको पैटर्न पता लग जाएगा जो इस चैप्टर से किस टाइप्स के पैटर्न आते हैं एग्जाम में। तो हमें फाइंड क्या करना है, quadratic polynomial सॉल्व करना है। और दे रखा क्या रहा है बच्चों, सम दे रखा है, प्रोडक्ट दे रखा है, और हुज जीरोज are यानी zeros and minus under root two दे रखा है। तो देखिए गिवन क्या क्या है बच्चों, यानी सम, तो यहाँ पे लिख लेते हैं sum of zeros. Sum of zeros क्या दे रखा है बच्चों, sum of zeros equal to, यानी देखिए यहाँ पे जीरो ही दे रखा है सम ऑफ जीरोज। और सम ऑफ जीरोज को हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, यानी अल्फा प्लस बीटा। और सम ऑफ जीरोज की फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, यानी सम ऑफ जीरो जैसे अल्फा प्लस बीटा की फॉर्मूला क्या होता है, माइनस बी अपॉन में ए होता है। अब देखिए अल्फा प्लस बीटा क्या दे रखा है बच्चों, जीरो दे रखा है, तो यहाँ पे पुट कर देते हैं zero equal to minus B upon में ए। जीरो के नीचे कुछ नहीं है तो इसे वन मान लेते हैं, इसे हम क्या मान लेते हैं, इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लेते हैं। आगे क्या दे रखा है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, यहाँ पे लिखिए प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, राइट बच्चों। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज कितना दे रखा है बच्चों, माइनस अंडर रूट टू दे रखा है। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोज को हम क्या लिख सकते हैं, यानी alpha into beta. Alpha into beta के फॉर्मूला क्या होता है, product of zero C upon में ए होता है बच्चों। तो अल्फा इंटू बीटा कितना दे रखा है, यानी माइनस अंडर रूट में टू इक्वल टू यानी सी अपॉन में ए, अंडर रूट टू के नीचे कुछ नहीं, यहाँ पे वन मान लेंगे। तो ये इक्वेशन नंबर से क्या मान लेते हैं बच्चों, सेकेंड इक्वेशन। अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन और सेकेंड इक्वेशन को कंपैरिजन करते हैं, तो फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन में देखिए सेम वैल्यू क्या है, यहाँ पे ए और यहाँ पे ए, ए कॉमन है, तो ए की अगर ए सेम है तो हमें मल्टीप्लाई करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर ए सेम नहीं होगा तो हमें ए की वैल्यू सेम करना होगा। देखिए फर्स्ट इक्वेशन में भी ए की वैल्यू वन है और सेकंड इक्वेशन में भी ए की वैल्यू क्या है वन, तो ए की वैल्यू वन आ गया। बी की वैल्यू क्या आ जाएगा बच्चों, देखिए बी की वैल्यू यहाँ पे क्या है, माइनस है, तो यहाँ पे माइनस लिखेंगे और जीरो है तो जीरो, तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, यानी बी की वैल्यू जीरो यानी कुछ भी नहीं, और माइनस लगा या प्लस लगा तो बी की वैल्यू जीरो ही है। देन सी की वैल्यू क्या आ गया बच्चों, यानी माइनस अंडर रूट में टू आ गया। अब हम इसे quadratic इक्वेशन के फॉर्मेट पे लिख देते हैं, तो quadratic इक्वेशन का फॉर्मेट क्या होता है, a x square plus minus b x plus minus c equal to zero. तो आइए पुट कर देते हैं। तो देखिए ए की वैल्यू क्या दे रखा है वन, तो वन एक्स स्क्वायर प्लस माइनस प्लस, तो देखिए बी की वैल्यू क्या आ गया, यानी माइनस जीरो और यहाँ पे एक्स, और देखिए सी की वैल्यू क्या है minus under root two equal to zero. तो ये अगेन वन को इग्नोर करते हैं क्योंकि किसी भी नंबर के साथ अगर वन के साथ मल्टीप्लाई होता है तो सेम ही आता है, तो इसे हम ये लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर, इसे वन एक्स स्क्वायर भी लिख सकते हैं। अब देखिए माइनस जीरो है, यानी जीरो मल्टीप्लाई एक्स करेंगे तो जीरो, तो इसे इग्नोर कर देते हैं, ये कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा माइनस अंडर रूट टू। यही क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्मेट है, यही हमें फाइंड करना था। ओके।